हेलो गाइस, आज मैं न्यू अपडेट लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए URSC isro की तरफ से। तो आप सभी को जिनको भी वेट था आंसर शीट कब आएगी, एक्चुअल में तो आंसर शीट उसमें जो थर्ड नवंबर को आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें लिखा हुआ था कि ten days after exam sheet आ जाएगी, पर उसमें ये मेंशन नहीं थी कि डेट टेन डेज आफ्टर कौन से दिन आएगी। तो आज आपकी वो आंसर शीट रिस्पॉन्स शीट कह सकते हैं आप लोग आ गई है। तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगी, आप लोगों को वहां पे जाना होगा, वहां से क्लिक करके आपको आंसर शीट आपको मिल जाएगी। और ऑब्जेक्शन फॉर्म, जैसे कि आप लोग थंबनेल में देख रहे होंगे, ऑब्जेक्शन फॉर्म ऐसे लिखा रहेगा, वहां पे वहां पे क्लिक करना रहेगा। अभी मैं आपको शो कर दूंगी, अभी यहाँ पे आपको बता देती हूँ। कैंडिडेट रिस्पॉन्स यहाँ पे क्लिक करेंगे और जैसे ही आप लोग लॉगिन करते हैं पर्सनल डिटेल्स आ जाएगी। फिर कैंडिडेट रिस्पॉन्स में आपको जाना होगा, आंसर शीट आपको प्रिंट उसका वहाँ पे क्लिक करेंगे तो प्रिंट का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आएगा आपका ऑब्जेक्शन फॉर्म। अगर आपको ऑब्जेक्शन करना है तो उसके लिए आपकी विंडो ओपन रहेगी 18 तारीख 10 बजे से लेकर के और 21 तारीख तक रहेगी ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक, ठीक है। तो इसके बीच में आप लोगों को ऑब्जेक्शन करना होगा। इसके बाद आपको मतलब आप अगर ऑब्जेक्ट करते हैं मे बी वहाँ से वो विंडो हटा दी जाए, ठीक है, और कैंडिडेट के रिस्पॉन्सेज भी वहाँ से हट जाएंगे उसके बाद, ठीक है। तो ये थी आज की अपडेट। तो चलते हैं आपकी रिस्पॉन्स शीट पे, आपको दिखा भी देती हूँ। जैसे आप लोग लॉगिन करते हैं आपको एक मेल आई होगी, मेल पे आप लोगों को एक लिंक आया होगा, लिंक पे जाके आपको क्लिक करना है, ठीक है। वहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक करते हैं तो आप लोग अपने लॉगिन पेज पे पहुंच जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे पासवर्ड और यूज़र आईडी भी गिवन है। तो जैसे ही आप लोग मेल पे क्लिक करके इस पेज पे आते हैं, यहाँ पे आप लोग जब क्लिक करेंगे, क्लिक here, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा, है ना, click here to generate it, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके पास एक शीट जनरेट हो जाएगी, आंसर शीट। और अगर आपको ऑब्जेक्शन के लिए आपको करना है तो आप लोगों को यहाँ से सेलेक्ट करना होगा, ठीक है, समझ गए। तो ये थी आज की आपकी अपडेट। अगर आपको कुछ दिक्कत आ रही है आपके लॉगिन में या कुछ भी, तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको डायरेक्टली अपने मेल आईडी पे जाना है, मेल आईडी पे आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है, वहां से आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक से आप लोग यहाँ पे आ जाएंगे कैंडिडेट के रिस्पॉन्स पे, ठीक है।
तो मैंने जो है आंसर शीट डाउनलोड कर ली है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। जैसे कि U R O satellite centre Bengaluru, यहाँ आपके पार्टिसिपेंट नेम और आईडी आ जाएगी और यहाँ पे आपका टेस्ट सेंटर नेम आ जाएगा, टेस्ट डेट भी यहाँ पे लिखी हुई है, आपका टाइमिंग भी यहाँ लिखा हुआ है, फिर आपके यहाँ पे जो भी पोस्ट जिसके लिए आप लोगों ने अप्लाई किया है वो आ जाएगा। आपको यहाँ पे एक प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा जब आप लोग कैंडिडेट रिस्पॉन्स पे क्लिक करेंगे उस वाले पेज पे। जब आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लिक हेयर पे, फिर आप यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपको ये वाला पेज आएगा, तो आपको प्रिंट कर लेना है, ठीक है। फिर आप लोग प्रिंट करेंगे तो वो डाउनलोड हो जाएगा, तो फिर आपको ये आंसर शीट आपको ऐसे मिल जाएगी और फिर आप लोग अपना आंसर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की information. Thanks for today. Please subscribe my channel for more updates and if you have any query then please let me know in comment. So thanks again.